बॉलिवूड एक्टर शिशान सिंग राजपूर चौदा जूम को दुनिया को अलविता कह गए चार बहनों में एक भाई शिशान को उनकी बहने राखी की मौके पर बेहद मिस कर रही है हर साल की तरह वो अब शिशान को कभी राखी नहीं बान पाएंगी इस पर दुख जताते हुए शिशान की बहन राणी ने एक emotional note लिखा है गुलशन मेरा बच्चा, आज मेरा दिन है, आज तुम्हारा दिन है, आज हमारा दिन है, आज राखी है 35 साल की बाद ये पहला अफसर है जब पूजा की थाल सजी, आरती का दिया भी चल रहा है हल्दी चंदन का टीका भी है, मिठाई भी है, राखी भी है, बस वो चहरा नहीं है जिसकी आरती उतार सकोई, वो ललात नहीं है जिस पर टीका सजा सकोई, वो कलाई नहीं है जिसे मीठा करा सकोई, वो माथा नहीं है जिसे चूम सकोई, वो भाई नहीं है जिसे गले लगा सकू lieutenant वर्षु पहले जब तुम आये थे तो जीवन जगमट हो उठाता है जब थे तो उजाला ही उजाला था अब जब तुम नहीं हो तो मुझे समझ नहीं आता कि क्या करू तुम्हारे बगैर मुझे जीना नहीं आता कभी सोचा नहीं कि एसा भी ये दिन होगा कि तुम नहीं होगे। धेर सारी चीज़े हमने साथ साथ सीखी। तुम्हारे बीना रहना मैं अकेले कैसे सीखी। तुम ही कहो। हमेशा तुम्हारी रानी दीदी। बता दे 14 जून को शिशान्त अपने मुंबई वाले फ्लैट में फांसी के फंदे पर लटके पाए गए थे। इस मामले में एक्टर के पिता ने रिया चक्रवर्ती के खिलाफ पटना में F.I.R. दर्ज कराई। लगतार इस मामले में नए मोड आ रहे है और C.B.I. चांज की म अद्वेद हो रहा है।